क्या आप जानते हैं आजकल लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स कितने बढ़ गए हैं और हमारे घरों में ही औषधि इसकी विद्यमान है, लेकिन हमें उसकी सही जानकारी नहीं होती है और सही जानकारी ना होने के कारण उसके हमें साइड इफ़ेक्ट भी उठाने पड़ते हैं। ऐसा नहीं है कि हर्बल औषधियों के साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, उनके भी साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। उनका उपयोग किस तरह से करना है, उनके योग और उनको लेने का तरीका बहुत कुछ वर्णन करता है अपने आप में कि कैसे उनको लिया जाए। आज हम बात करेंगे अमृता की। अमृता को Giloy के नाम से आप जानते हैं। शास्त्रों में और ऐसा वर्णन है कि ना तो ये मरती है और ना ही मरने देती है। इसके आप देख रहे होंगे कॉर्डेट लीव्स हैं, इसलिए इसको Tinospora cordifolia कहा गया है। हार्ट शेप लीव है, Tinospora cordifolia इसको कहते हैं। मैनिस्पर्मेसी प्लांट, मैनिस्पर्मेसी कुल का ये प्लांट है। इसके साथ साथ आप देखेंगे कि विभिन्न प्रकार के औषधीय गुण इसमें विद्यमान होते हैं। यह इसके अंदर alkaloid, glycoside, phenolic compounds, giloin और कई Immunomodulator विद्यमान हैं। अब हम इसकी अगर औषधीय गुणों की चर्चा करें तो ये शायद ही कोई ऐसा डिसऑर्डर हो जिसमें इसका उपयोग ना होता हो। उनमें से कुछ इम्पोर्टेंट जैसे हम आज आपको बताएंगे, जैसे कि पागलपन, Insanity. इसके पत्र का फांट अगर लिया जाए तो Insanity में विशेष लाभ करता है। Intestinal TB बहुत कॉमन बीमारी है, इसके लिए क्या कर सकते हैं, इसके लीव्स का फ्रेश जूस बनाकर उसमें आप पीपली, जिसको पाइपर लोंगम कहते हैं, और सिलेरी एपियम ग्रेवुलेंस का पाउडर मिलाकर उसको पीना चाहिए। इसके साथ साथ हार्ट की एक समस्या है मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, इसमें इसके लिए हमें इसके सुरस का सेवन करना चाहिए। Hiccup की बहुत कॉमन समस्या होती है, इसका हमें पाउडर बनाकर, इसका जो स्टेम आप देख रहे हैं उसका पाउडर बनाकर हमें उसमें जिंजर पाउडर मिलाना चाहिए और Hiccup की समस्या का निराकरण आसानी से हो जाता है। मेमोरी लॉस बहुत कॉमन समस्या है, उससे निजात पाने के लिए बाईबिडंग, एम्बेलिया राइब्स, सतावर और इसमें हरड़, अपामार्ग, इन सब का पाउडर मिलाकर सेवन करना चाहिए।
यह हमारे ब्लड को प्यूरिफाई करता है और जब मौसम बदलता है तो डेंगू और चिकनगुनिया के फीवर बहुत कॉमन है। इसके लीव्स का सरस बनाकर देना चाहिए। प्लेटलेट्स को डाउन होने से बचाता है, कम होने से बचाता है। और कई बार क्या होता है कि prameha एक कॉमन समस्या है। दो ग्राम इसका सत हमें दूध के साथ सेवन करना चाहिए। सत जो है वो Giloy का स्टार्च कंटेंट होता है। इसको बनाने के लिए इसके स्टेम को आप देख रहे हैं, इसके टुकड़े छोटे करके बारह घंटे के लिए क्रश करके हमें पानी में भिगा देना चाहिए और फिर निथार कर जो म्यूसिलेजिनस मैटर बचता है उसका पानी पूरी तरह से इवेपोरेट कर देना चाहिए स्लो हीट पे। और फिर आप देखेंगे कि एक वाइट कलर का पाउडर कंटेनर में नीचे बचता है, उसको सुखाकर पाउडर बना लेते हैं, वो उसका सत्व होता है। Jeeran_jwar हो चाहे Sannipata_jwar हो, Sannipata_jwar में क्या होता है कि वात पित्त कफ तीनों अग्रावेट हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं, इसके कारण Sannipata_jwar हो जाता है। उसमें ये इजीली उसको क्योर करता है। Hridyashool या Vattashool भी आजकल बहुत कॉमन समस्या है। इसके लिए Giloy का चूर्ण और काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर क्वाथ बनाना चाहिए। प्लीहा और अरुचि में इसके स्वरस को पिपली के चूर्ण के साथ मिलाकर पीना चाहिए। मूत्रकृच्छ मतलब dysuria, इसके लिए हमें इसके स्वरस में हनी मिलाकर सेवन करना चाहिए। Jaundice से निराकरण के लिए हमें Giloy के स्वरस में मधु मिलाकर सेवन करना चाहिए। और यदि कोई पित्त प्रधान व्यक्ति के अंदर वात रक्त की समस्या हो तो Giloy के रस में मधु मिलाकर सेवन करना चाहिए। अर्श की समस्या हो तो इसके स्वरस का सेवन करें और उसके बाद छाछ का सेवन करना चाहिए। इसी प्रकार से अगर आपको बलवान बनना है, चिरायु बनना है तो हमें गुड़ और घी की चाशनी बना लेनी चाहिए और उसके बाद उसमें Giloy का चूर्ण मिलाकर दिन में दो बार सेवन करना चाहिए, पाँच पाँच ग्राम। नेत्रों में अगर कुछ वेदनाएं हैं, कुछ दर्द है, पढ़ते समय कई बार हो जाता है विद्यार्थी जीवन में, तो Giloy और त्रिफला और पिपली का क्वाथ बनाकर दो बार सेवन करें।
और अगर जोड़ों में दर्द है तो Giloy और पुनर्नवा का क्वाथ बनाकर उसमें स्वाद अनुसार शहद मिलाकर सेवन करना चाहिए। साथियों, ध्यान ये रखना है, Giloy को अमृता कहा गया है, लेकिन अगर हम इसकी एक्सेस मात्रा लेते हैं तो ये कहा जाता है कि जिस रोग के उपचार के लिए लिया जाता है उसी रोग को ये कर भी सकता है। जैसे अगर मैं कहूँ कि हम लीवर जनित बीमारियों में इसका इस्तेमाल करते हैं उनके निराकरण के लिए, और एक्सेस मात्रा में अगर हम इसको लेते हैं तो लीवर की बीमारी भी ये कॉज कर सकता है। ज़्यादा मात्रा में लेने से ब्लड प्रेशर को भी डाउन कर सकता है। तो एक महीने से ज़्यादा इसका सेवन ना करें। अगर करने की स्थिति हो तो पंद्रह दिन का कम से कम हमें बीच में ब्रेक कर देना चाहिए। आने वाली वीडियो में फिर मिलेंगे। आप सभी का धन्यवाद।